Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे अंडर 19 एशिया कप की, जो कि मैच होने वाला है India under 19 versus Sri Lanka under 19। ये मैच रहेगा एशिया कप का फाइनल मैच। 50 ओवर की मैच रहने वाली है। वेन्यू रहेगा आईसीसी एकेडमी ग्राउंड दुबई में और मैच शुरू होगा सुबह में 11 बजे से। पिच रिपोर्ट की बात करें तो यार बारिश का कोई भी चांसेस नहीं है, बैटिंग फ्रेंडली पिच है। पेसर्स को थोड़ी बहुत हेल्प मिल सकती है शुरुआत में, नए बॉल से हेल्प मिल सकती है पेसर्स को, और स्पिनर्स को थोड़ी बहुत हेल्प मिल सकती है मिडल ओवर में। विनिंग की बात करें तो अभी तक यहाँ पर 28 मैच खेले गए, जहाँ पर 16 बार पहली बैटिंग करते हुए मैच ने जीती है, जहाँ पर 12 बार चेजिंग करने वाली टीम ने मैच जीती हुई है। एवरेज स्कोर के माने तो 250 के आसपास स्कोर बनता हुआ दिखाई दे सकता है आपको। हाईएस्ट स्कोर के माने तो इस ग्राउंड पे सबसे हाईएस्ट स्कोर आयरलैंड का है, जिसने 331 रन का स्कोर किया था। इस सीरीज में दो बार 300 के प्लस स्कोर गया है और मजे की बात यह है कि दोनों ही बार श्रीलंका ने किया था। एक बार 323 रन का स्कोर किया और एक बार 322 रन का स्कोर किया है। तो ये देखना काफ़ी दिलचस्प रहेगा कि कल अगर श्रीलंका की पहली बैटिंग आती है तो क-, अ, कितना स्कोर बनाती है, क्योंकि दोनों ही तरफ पलड़ा भारी रहने वाला है। इंडिया भी तगड़े फॉर्म से आ रही है और श्रीलंका भी अच्छे खासे फॉर्म से आ रही है। तो कल का मैच एक कांटे की टक्कर होने वाला है और एशिया कप की फाइनल है, तो एक बार ऑलरेडी, अ, ऑलरेडी कांटे की टक्कर आपको देखने को मिल सकती है। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया तो यार telegram channel ज्वाइन करना बनता है। telegram channel ज्वाइन करने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक अटैच की हुई है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करती तो आप सीधा जाइए टेलीग्राम में, वहाँ जाके आप सर्च कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F T C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा, उसे आपको ज्वाइन कर लेना है। तो चलिए भाई टीम इंडिया अंडर 19 की बात करें तो अभी तक 4 मैच खेले, जहां पर 3 मैच में वो जीत के आई है, तो जहां पर उसको एक मैच में हार का सामना करना पड़ा था। अंग्रीश रघुवंशी ओपनिंग करते हुए दिखेंगे आपको, पहली दो मैच में फेल गए थे, 2 रन और 0 रन किया था। इसके बाद तीसरी मैच में 35 रन की एक अच्छी पारी खेली। इसके बाद लास्ट मैच की बात करें तो 16 रन बना के आए थे। हरनूर सिंह की बात करें तो यार काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है और काफ़ी अच्छी बैटिंग कर लेता है। पहली मैच में आप देखोगे तो 120 रन सेंचुरी लगा दी थी बंदे ने पहली मैच में, 120 रन कर दिए थे। इसके बाद दूसरी मैच में 46 रन किए, इसके बाद 65 रन का स्कोर किया और लास्ट मैच की बात करें तो 15 रन का स्कोर किया था। तो अग-, तो कल की मैच, तो कल की मैच में हम उनको लेके जाएंगे और एक अच्छा और एक बड़ा स्कोर करने की उम्मीद है इनके ऊपर, और फाइनल मैच है तो एक अच्छा स्कोर कर सकते हैं। एस के रशीद की बात करें तो वन ऑफ इंपॉर्टेंट प्लेयर हमारे लिए रहने वाले हैं, कभी भी ये बंदा बड़ा स्कोर कर सकता है। पहली मैच में 35 रन किए थे, इसके बाद 2 मैच में फेल गए, 6 रन किए, इसके बाद एक बार और 6 रन किए और लास्ट मैच की बात करें तो 90 रन का स्कोर किया था। तो कल की फाइनल मैच में भी एक अच्छा खासा स्कोर करता हुआ दिखाई दे सकता है आपको। निशांत सिंधु की बात करें तो 4 ओवर की गेंदबाजी की थी पहली मैच में, विकेट नहीं मिला था और बैटिंग करते हुए भी रन नहीं बनाए थे। साथ में दूसरी मैच की बात करें तो बैटिंग करते हुए 8 रन किए थे और 10 ओवर की गेंदबाजी की थी जहां पर एक विकेट मिला था। इसके बाद 4 ओवर की गेंदबाजी की विकेट नहीं मिला, लेकिन बैटिंग करते हुए 19 रन किए। लास्ट मैच की बात करें तो 7.2 ओवर की गेंदबाजी की जहां पर एक विकेट मिला और बैटिंग करवाते हुए 5 रन किए थे। यश धुल की बात करें तो टीम की कैप्टनशिप करते हुए नजर आएंगे। अ, पहली मैच में 63 रन किए, इसके बाद 0 पे आउट हो गए थे दूसरी मैच में, और पिछले दोनों मैच की बात करें तो दोनों ही मैचों में 26-26 रन करके आए हैं। तो कल एक बड़ा मैच है और ये कैप्टनशिप करवा रहे हैं, तो कल की मैच में एक बड़ी कैप्टनशिप पारी खेलने की उम्मीद है इनके ऊपर, तो एक अच्छी पासी एक अच्छी खासी पारी कल खेल सकते हैं। राज बावा की बात करें तो पहले मैच खेलने का मौका नहीं मिला था, जहां पर दूसरी मैच में चार विकेट लिए, पच्चीस रन किए। तीसरे मैच की बात तो बात करूँ तो एक विकेट लिया, फोर्टी थ्री रन किए और इसके मैच लास्ट मैच की बात करूँ तो दो विकेट लिए थे और ट्वेंटी थ्री रन किए थे। तो एक अच्छी पिक हमारे लिए होने वाला है। इवन मैं बोलूँ तो यहाँ से कैप्टनशिप, वाइस कैप्टनशिप के लिए एक अच्छी चॉइस हमारे लिए रहने वाले हैं राज बावा। आप देख सकते हो हर एक मैच में बैटिंग से भी परफॉर्मेंस कर रहा है बंदा और बॉलिंग से भी परफॉर्मेंस दे रहा है। आराध्य यादव की बात करें तो विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको नजर आ सकते हैं। पहली मैच में मौका नहीं मिला बैटिंग करने का, दूसरी मैच में फिफ्टी फिफ्टी बना के आ गए, पचास रन का स्कोर किया। तीसरी मैच में बारह रन बनाए और लास्ट मैच की बात करूँ तो आठ रन का स्कोर किया था। कौशल तांबे हर एक मैच में ओवर्स करवा रहे हैं, विकेट्स भी ले रहे हैं। पहले मैच में दो विकेट लिए, छह रन किए। इसके बाद दूसरे मैच में बत्तीस रन किए, विकेट नहीं मिला। तीसरी मैच की बात करें तो आठ ओवर की गेंदबाजी की, जहां पर एक विकेट मिला और बैटिंग करवाते हुए पैंतीस रन किए। लास्ट मैच की बात करूँ तो दो ओवर की गेंदबाजी की, जहां पर एक विकेट मिला और बैटिंग करवाते हुए तीन रन किए थे। राजवर्धन हंगरगेकर की बात करें तो हर एक मैच में बंदा ओवर करवा रहा है, हर एक मैच में विकेट लेकर आ रहे हैं, तो ये भी हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट पिक होने वाली है। आप देख सकते हो पहले मैच में फोर्टी एट रन किए, तीन विकेट लिए। इसके बाद दूसरी मैच में थर्टी थ्री रन किए, एक विकेट लिए और तीसरी मैच में एक विकेट लिया और लास्ट मैच की बात करें तो सोलह रन किए, साथ में दो विकेट भी लिए। तो हर एक मैच में पूरी ओवर्स करवा रहा है और विकेट भी ले रहा है और साथ में रन भी बना रहे हैं, तो हमारे लिए एक अच्छी खासी पिक होने वाले हैं। विकी ओसवाल की बात करें तो पहले मैच में दो विकेट लिए थे, इसके बाद दो विकेट नहीं मिला। तीसरी मैच में भी विकेट नहीं मिला। लास्ट मैच की बात करो तो बैटिंग से अट्ठाईस रन किए, साथ में बॉलिंग करते हुए दस ओवर की गेंदबाजी की, जहां पर दो विकेट उनको मिले। रवि कुमार की बात करो तो पहले मैच में विकेट नहीं मिला, दूसरी मैच में एक विकेट लेकर आ गए, बैटिंग करते हुए एक रन किया। तीसरी मैच की बात करें तो एक बार फिर से विकेट नहीं मिला, लेकिन लेकिन लास्ट मैच की बात करें तो दो विकेट लिए थे। गर्व संगवान की बात करें तो एक ही मैच खेलने का मौका मिला है, जहां पर पांच ओवर की गेंदबाजी की थी और साथ में दो विकेट भी लेके आए थे। तो टीम श्रीलंका की बात करें तो अभी तक चार मैच खेले, जहां पर तीन में वो जीत के आई थी और अभी तक एक भी मैच नहीं आ रही है। एक मैच उसका अबार्डनेट हुआ था और लास्ट में भी सेमीफाइनल में पाकिस्तान को हरा के फाइनल में प्रवेश किया हुआ है। तो एक अच्छी खासी फॉर्म में अभी तक सीरीज में एक भी मैच एक भी मैच नहीं आ रही है और दो बार 300 प्लस का स्कोर भी किया है, तो काफ़ी अच्छे फॉर्म में है। तो कल का कल का मुकाबला एक अच्छा मुकाबला होने वाला है। चामिंडा विक्रमा सिंह की बात करें तो आप तो आपको ओपनिंग करवाते हुए नजर आएंगे। पहले मैच में forty four fifty four run किए थे, साथ में एक सौ ग्यारह दूसरे मैच में एक सौ ग्यारह रन की पारी खेली थी। पहले मैच में दो ओवर करवाए थे। सेमीफाइनल में उन्होंने पांच ओवर की गेंदबाजी की थी, जहां पर विकेट नहीं मिला था, साथ में बैटिंग करते हुए बारह रन किए थे। तो ये भी एक अच्छी चॉइस होने वाला है। इवन मैं मानूँ तो ये आप, आपको कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप के लिए एक अच्छी चॉइस मैं चामुंडा विक्रमा सिंह को मानता हूँ। बंदा ओपनिंग करवाएगा, साथ में बॉलिंग भी करवाएगा, तीन चार बॉल तीन चार ओवर्स करवाएगा। अगर एक दो विकेट भी मिलते हैं तो एक अच्छे का आपको अच्छा खासा पॉइंट्स लेके जा सकता है। सेवन डेनियल की बात करें तो फिफ्टी फोर रन किए थे पहले मैच में, इसके बाद सत्रह किए, बॉलिंग करवाते हुए एक विकेट मिले। तीसरे मैच की बात करें तो एक रन बनाया, साथ में बॉलिंग करवाते हुए एक विकेट लिया था। अंजला भंडारा की बात करें तो विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको नजर आएंगे। यार बंदा सारी मैच खेला है, लेकिन बैटिंग करने का मौका सिर्फ एक ही मैच में मिला था लास्ट सेमीफाइनल में, जहां पर उसने तेरह रन किए थे। बाकी सीरीज में पहले कभी भी उसको बैटिंग करने का मौका नहीं मिला था।
सड़ीसा राजापक्सा की बात करें तो पैंतीस रन के पहले मैच में, इसके बाद तीन विकेट लिए, पाँच ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए। दूसरी मैच में एक सौ इकतीस रन की पारी खेली, साथ में छह ओवर की गेंदबाजी की, जहाँ पर विकेट नहीं मिला उनको। लास्ट मैच की बात करें तो चार ओवर की गेंदबाजी की, जहाँ पर विकेट नहीं मिला, साथ में बैटिंग करवाते हुए ग्यारह रन का स्कोर किया था। तो ये भी एक अच्छी खासी पिक हमारे लिए होने वाले हैं। पवन पाथिराना की बात करें तो पहले मैच में एट्टी रन की पारी खेली थी, इसके बाद दूसरी मैच में बैटिंग करने का मौका नहीं मिला और लास्ट मैच की बात करें तो वहाँ पर भी उनको बैटिंग करने का मौका नहीं मिला था। राणोदा समराथे की बात करें तो पहले मैच में साठ रन का स्कोर किया था, इसके बाद एक भी मैच में अच्छा स्कोर नहीं बनाया। रवीन डी सिल्वा की बात करें तो पहले मैच में बैटिंग करने का या परफॉर्मेंस करने का मौका नहीं मिला। दूसरी मैच की बात करें तो सात ओवर की गेंदबाजी की, जहाँ पर तीन विकेट लिए और लास्ट मैच की बात करें तो दस ओवर की गेंदबाजी की, जहाँ पर एक विकेट लेके आया था। बैटिंग से अभी तक कोई भी परफॉर्मेंस नहीं दिया। दुनित वेलालागे की बात करें तो ये कैप्टन कैप्टनशिप करवाएंगे अपनी टीम की और अच्छी खासी आप देख सकते हो हर एक हर एक मैच में विकेट लेके जा रहा है, बैटिंग से भी परफॉर्मेंस अच्छा दे रहा है। पहली मैच में उन्नीस रन किए बैटिंग करवाते हुए और बॉलिंग करते हुए एक पॉइंट तीन तीन ओवर की गेंदबाजी की, सिर्फ एक पॉइंट तीन तीन ओवर की गेंदबाजी की जहाँ पर चार विकेट लेके आया। दूसरी मैच में दस ओवर की पूरी गेंदबाजी की जहाँ पर एक विकेट मिला, साथ में चौंतीस रन किए। और लास्ट मैच की बात करें नौ पॉइंट तीन ओवर की गेंदबाजी की जहाँ पर तीन विकेट लिए, साथ में दो रन भी बनाए। यशीरू रोड्रिगो की बात करें तो पहले मैच में दो रन किए, इसके बाद छः रन किए, इसके बाद इकतीस रन किए। विकेट ओवर्स तीन तीनों मैच में करवाई लेकिन विकेट उनको नहीं मिला। महिषा पाथिराना की बात करें तो पहले मैच में दो विकेट लिए, इसके बाद दूसरे मैच में तीन विकेट लिए, तीसरे मैच में इकतीस रन भी किए, साथ में एक विकेट भी ला, एक विकेट भी उनको मिला। तो आप ओवर भी करवा रहे हैं, बंदा विकेट भी ले रहा है, तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। प्रवीण मैथ्यूज की बात करें तो यार हर एक मैच में बंदा विकेट लेके आ रहा है। दो पिछले दो मैच में उसको खेलने का मौका मिला, जहां पर बांग्लादेश के सामने खेलने का मौका मिला था, वहां पर वो दो विकेट लेके आया था, लेकिन वो मैच अबांडेड हो गई कि कैंसिल हो गई थी। और लास्ट मैच की बात करें तो पाकिस्तान के सामने धमाकेदार प्रदर्शन करते हुए दस ओवर की गेंदबाजी की, जहां पर उसने चार विकेट लिया था और बैटिंग करवाते हुए बारह रन भी किया था। तो ये भी एक अच्छी खासी चॉइस हमारे लिए होने वाले, हम उनको ले हमें उनको लेके जाना है। बेंच से आपको देखेंगे वनुजा सहन, जिन्होंने दो मैच खेले लेकिन दोनों ही मैच में उनको विकेट नहीं मिली थी। तो इस मैच में हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हरनून सिंह, एस के रशीद, यहाँ से राज बावा और यश धुल। इंडिया की टीम से ये चार प्लेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। और श्रीलंका की टीम से बात करो तो चामिंडा विक्रमा सिंघे, साड़ा पक्षे, यहाँ से टी मैथ्यूज और वेला लागे, ये चार प्लेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले। तो ये ये कुछ प्लेयर के नाम बताए जिनको आप हमें लेके जाना है। इवन कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप की बात करें तो यही प्लेयर प्लेयर में से हमें कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप भी देनी है। तो चलिए अभी Dream11 की टीम पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग अवॉइड करके जा सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में से मैंने यहाँ पर ए यादव को लिया है। ए भंडारा को लेने का कोई चांस नहीं बनता यार, बंदा चार चार मैच खेला जहाँ पर सिर्फ एक ही मैच में उसने बैटिंग करवाई है, तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहता है। इसके लिए मैं यहाँ से ए यादव के साथ जाऊंगा। बैटिंग सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर वाई धुल को हम लेके जाएंगे, टीम की कैप्टनशिप करवाते हैं। यहाँ से हन्नू सिंह ओपनिंग करवाते हैं, काफ़ी अच्छे फॉर्म में और अच्छी खासी इनिंग खेल सकते हैं। सी विक्रमा सिंह की बात करें तो ओपनिंग करवाएंगे, साथ में ओवर्स भी करवाएंगे, तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। एस के रशीद की बात करें तो ये अपने दिन के हिसाब से एक बड़ा स्कोर कर सकता है, तो इसको हम लेके जाएंगे।
ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो हमारे लिए यहाँ पर आर बावा, डी वेला लागे इंपॉर्टेंट रहने वाले, और यहाँ से मैं लेके जाऊँगा हंगरगेकर को लेके जाऊँगा। आप चाहे तो यहाँ पर एस राजापक्सा को मौका देना चाहे तो दे सकते हो। बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो वी ओसवाल को लिया है यहाँ पर, एम पाथीराना और यहाँ से टी मैथ्यूज, ये तीन बॉलर को मैं लेके जाने वाला हूँ। तो आप देख सकते हो कि कुछ इस तरह से मेरी टीम रहने वाली। मैंने यहाँ से कैप्टनशिप दी है सी विक्रमा सिंघे को और वाइस कैप्टनशिप दी है मैंने आर बावा को। लेकिन ये याद रहे ये मेरी डेमो टीम है और इसमें फाइनल लाइनअप के बाद काफ़ी सारे चेंजेस होते हुए आपको दिखेंगे। तो फाइनल टीम के लिए आपको सिंपली telegram channel ज्वाइन कर लेना है और telegram channel ज्वाइन करने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक अटैच की हुई है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करती तो आप सीधा जाए टेलीग्राम में, वहाँ जाके आप सर्च कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा टेलीग्राम, और आपको वो चैनल ज्वाइन कर लेना है। तो यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दे और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखें, क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिलते रहे। तो यार वीडियो आप देखते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो और अच्छी खासी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।